तो हलो दोस्तों वेल्कम आप टू माई यूटूब चैनल दोस्तों सरज्यों के सीजन आ चुका है इस सीजन में सबसे अदो प्रॉब्लम्स क्या आती है हमें कार की बैटरी डॉन हो जाती है और उस वक्त हम किस तरह इस्टार्ट करते हैं बहुत सारी समस्य आती हैं आप गर पर स्टार्ट कर सकते हैं या नहीं और जो कि हम पावर सप्लाई यूज करने वाले हैं आज हम घर से ही चलाने वाले गर के इलेक्टिक जो बोर्ड होता है उसी से ही चला करके अपनी कार को स्टार्ट करके देखने वाले क्या स्टार्ट होती है या नहीं और किस चीज से हम स्टार्ट के नियाल वो है कंप्यूटर का SMPS सो गाइस यह हमारे कंप्यूटर जो होता है CPU में लगता है वो इसका पावर सप्लाई है इसको SMPS भी बोलते हैं और यह आप देख लीजिए 12 वर्ड के आमें चाहिए और इसमें 12 इससे तो कार स्टार्ट है नहीं क्योंकि यह डैमेज हो चुकी मगर जो हमारी यह बैटरी लगए इससे हमारी गाली स्टार्ट है और अगर यह बैटरी डाउन हो जाती है तो उस वक्त हम क्या करें हम क्या करने वाले इस बैटरी को पूरा रिमूब कर देंगे हटा ही देंगे और फिर अपने हम कम इस SMPS से अपनी इस car को start करके देखने वाले क्योंकि इसके आपने जिस तरह आप वायरिंग करनी हैं हम कर चुके हैं इसमें ब्लैक वाले सब एक साथ लिया हैं और यलो वाले लिया हैं यह हमारा positive हो गया यह हमारा negative हो गया तो अब हम इसी को electric board में लगा करके पूरे इमने wiring system कर रखा है यहां तक की board ले आ हैं तो अब हम इसमें लगा करके इसमें चेक करने वाले इस battery को अटा देंगे इसमें जो इसके टाइमिनल है इसमें हम अपना smps power supply लगा दें फिर देखते हमारी यह car start होती है जो की 1000cc की इंजा नहीं है तो इसको हम start करके देखने वाले हैं तो क्या करते हैं इस battery को कर देते हैं पूरी तरह से remove फिर हम अपने smps की connection इसमें करते हैं बैटरी को हम पूरा remove करके यहां से हटा ही देंगे यह हमने smps का positive वाला वायर है आप देखिए यह हमारा black negative वाला तो इसका जो positive वाला है हम इसी में ही इसको fix कर देते हैं अच्छे ते टाइट कर देते हैं इसको fix कर दिया है और अब हम बारी है इसके negative वाले point को लगाने की रेंगे को हैं तो इसका जो नेगेंटिव वाला वायर है इसके नेगेटिव वाले वायर में हमें इसको लगा देना है गैंड़ हमने complete इसमें wiring कर दिए fix यह negative हमने वायर लगा दिया है बस यह कहीं टच्च ना हो अब हम इसकी जो पावर सप्लाई जो है वह हम लगा देते हैं अपने इस बोर्ड में ठीक है यह हमारा सुच बोर्ड है और इसके बोर्ड में हम इसको कनेक्ट कर देते हैं कि अब यह हमने इसमें लगा दिया और आप इसका देखें चाली हो चुक्ड मतलब यह सिस्टा हमारा ओन हो चुका है अब आप देख सकते हैं यहां कुछ नहीं लेगी हुए अलग से भी कोई हमने वायर नहीं डाला हुआ है केवल हमें यह इसमें डीचितिती आई है और यहा दिखाने वाले सुगाइस हम कार के अपने अंदर आ चुके हैं और सबसे फ़ले हम रूफ लाइट को अपनी आउन करके देखते हैं तो सबसे देखिए हमारी लाइट चल लाइए प्रॉपर और अब बारे हमें कुछ लाइट जिलाग देख लेते हैं सुगाई यह हमने पा करते हैं सो गाइस हमारा सबसे चल लाइए प्रॉपर छल लाइए अब बारी हमें इगनीशन को आउन करने के फिर देखते हैं क्या होता है स्टार्ट होती है या नहीं आप बने रहेगा व्योडियो में तो इगनीशन देके हमारा पूरा सिस्टम आउन हो चुका है तो अब आ रही है हमाई कार में सेल्फ मारने अब सेल्फ मार के देखते क्या उठा पाता है तो इस देखिए नहीं उठा पा रहा है इंजन हमाई स्टार्ट नहीं हो रहा है मतलब सेल्फ हमाई नहीं ले पा रहा है हलकी सी आवाज आ रहे हैं बड़ हमारा इंजन स्टार्ट नहीं हो तो आपने देखा और फिर हम अब क्या करने वाले मतलब इससे यह पधा चलता है कि हमारा यह स्टार्ट नहीं कर सकता है बिना वैटरी कory कि इसका यह में अपने कार को किस तरह स्टार्ट करें क्योंकि आपकी करने ड्ल जो कि उसमें power supply नहीं है उसको हम पहले आपको इसमें लगा दे रहे हैं फिर हम देखते हैं क्या वह बैटरी और यह दोनों मिल करके हमाई कार के इंजन को श्चार्ट कर सकते हैं या नहीं वह भी हम चेक करने वाले हैं कि अश्में है और धाय्मेज है तो यह खराब वैटरी तो इसमें 10 वोल्ड दिखा रहाते हैं तो एक बार बिना से बैटरी से power supply लगाते हैं और यह अपने लगा दिया तो अब हम बार यह अपने कार को श्टार्ट करने की सो आप देख सकते हैं SMPS हमारा यह ओन है तो इसको हम कर देते आफ और यहां से हम इसकी केटार को हटा देते हैं आप ने देखा हमने इसकी वाइरिंग पूरी हटा दिये और हमारा SMPS है पूरी तरह से बंद यह देखिए इसके हमने करें के भी लटा दिये अब हम एक बाद स्टार्ट करें देखते हैं यह बैटरी क्या कर स्टार्ट कर रही या नहीं फिर हम वीडियों में आंगे बढ़ते हैं इसका की नहीं हो रहा है यह देखिए सो अब हम भारे है SMPS को on करनेगी क्या SMPS मिल करके हमारी कार को start कर सकता है या नहीं क्योंकि यह same वह condition आ चुकी है जो कि आपकी battery down हो जाती है उस वक्त आपकी car start नहीं होती है यह condition है सो एक बार try करके देखते हैं क्या position होती है क्योंकि हमारे SMPS on हो चुका है और अब देखते हैं दोनों मिल करके क्या हमारी कार को start कर सकते हैं या नहीं क्योंकि यह battery down है और हमने power supply भी दे रखी है सो कोशिस करते हैं कि क्या क्या गाइस नहीं इंजन में थोड़ा सा लोड आया मतलब इंजन हलका तो घूमा बट start नहीं हुआ सोगज देखिए start नहीं हुआ तो एक बार out try करते हैं क्योंकि SMPS हमारे cut हो चुका है off हो चुका है सोगज जैसा आप देख सकते हैं इसमें 8V divider के दिखा रहा है और SMPS हमारा off हो जाता है कट हो जाता है ज्यादा इस पर अगर लोड पड़ता है तो तो इस condition में हमें क्या जानने में मिला है कि हमारा SMPS स्टार्ट नहीं कर सकता है हमारी कार को बले ही 18 MPR इसे बहुत सारी चीज़े आप चला सकते हैं बट हमारे कार को स्टार्ट नहीं कर सकते हैं इस SMPS की मदद से और आप वोल्टेज इसमें देख सकते हैं अभी इसी वीडियो में लगा करके तो यह सिस्टेम को हम पूरा हटा देते हैं यहां से इसका पूरा लगा हुआ है फिर उसके बाद उस चीज़ से हम अपनी कार को स्टार्ट करके देखने वाले हैं सो गाइस हमारा जो एक्सपेडिन तब वो फेल हो चुका है किसी भी पावर सप्लाई से हमारा कार स्टार्ट नहीं हो रहे देखिए दोनों ट्रांसफार्वर रखाए हुए हैं वह भी लगा के देखा बट हमारी का इंजन को स्टार्ट नहीं कर पाए तो आपको अगर इस तरह से बैटरी चार्ज करवाना तो आप किसी चार्जिंग पॉइंट पे ले जाए वहाँ पे आप चार्ज करवाजी लेकिन इससे आप बैटरी को चार्ज जरू कर सकते हैं ट्रांसफार्वर की मदद से आप कार के बैटरी को चार्ज कर सकते हैं उसक किसी भी power supply हमाई कार स्टार्ट हो जाती और काफी अच्छी power supply मिलती है तो आपको वीडियो बनाकर जरूर डालेंगे तो आयो आपको वीडियो पसंद आए कुछ नौलिज जरूर मिली होगी अगर वीडियो पसंद लाइक करें चैनल पहली बार सब्सक्राइब करके पर आइक